हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम HP police constable के लिए मॉक टेस्ट नंबर फाइव देखेंगे। इससे पहले के मॉक टेस्ट आप देख सकते हैं, आई बटन में आपको लिंक दिया है। आप अपना स्कोर हमें ज़रूर कमेंट करें। वीडियो ज़रूर लंबी होगी because इसमें आपको मैथमेटिक्स और reasoning के डिटेल्ड solution मिलेंगे। इन केस आपको कोई भी डाउट है किसी भी solution को लेकर, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका टाइम एंड वर्क से। स्टेटमेंट आपको बड़ी लग रही होगी बट इसमें कुछ नहीं है। क्वेश्चन ये कहता है ए और बी जब साथ में काम करते हैं किसी काम को तीस दिन लगाते हैं, बी और सी आपके चौबीस दिन लगाते हैं, ए और सी या सी और ए आपके उसी काम को बीस दिन में कर देते हैं। सभी ने साथ में दस दिनों तक काम किया और दस दिन के बाद आपके बी और सी चले गए। तो आपको बताना ए उस काम को जो बचा हुआ काम है कितने दिनों में कंप्लीट कर लेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है। ए और बी उस काम को कितने दिनों में करते हैं, वो करते हैं आपके थर्टी डेज में। आपका जो बी एंड सी है वो कितने दिनों में करते हैं, वो करते हैं आपके ट्वेंटी फोर डेज में। और आपका जो सी और ए है वो कितने दिनों में करते हैं, वो करते हैं आपके ट्वेंटी डेज में। तो आपने क्या करना है, इसका एलसीएम ले लीजिए जो आता है आपका वन ट्वेंटी। तो यहाँ से क्या होगा, ये आपका टोटल जो काम करना है आपको, जो आपको आप इसे कह सकते हैं one twenty unit of work आपको कंप्लीट करना है, ये टोटल है। तो अगर आप बात करें तो अगर ए और बी एक दिन, ए, ए और बी इसी काम को तीस दिन में कर सकते हैं तो पर डे कितना काम करते होंगे, तो आप वन ट्वेंटी को थर्टी से डिवाइड करते हैं, भाग करते हैं तो कितना आता है फोर। इसी तरीके से बी और सी वन ट्वेंटी को ट्वेंटी फोर से भाग किया तो आया पाँच, और सी और ए का जब आपने एक सौ बीस को बीस से भाग दिया तो कितना आया छः। तो अगर आप इसका टोटल करें तो कितना आएगा वन, सॉरी फिफ्टीन। मतलब A plus B plus C plus C plus A का पर डे काम कितना आया, ये आया आपका फिफ्टीन यूनिट। तो अगर आप यहाँ पर देखें जो आपका ए बी दो बार आता है यहाँ पर, बी भी आपका दो बार आ रहा है और सी भी दो बार, तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं two A plus two B plus two C equal to fifteen. देखिए इससे कुछ चेंज नहीं हुआ है, बात तो वही है। तो आगे हम इसे देखते हैं, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ तक हमने कर लिया है।
तो यहाँ से टू ए बी प्लस, तो यहाँ से A plus B plus C की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से आएगी A plus B plus C equal to fifteen by two equal to seven point five. तो ये आपका एक्चुअल काम आता है जो आपका ए बी और सी एक दिन में करते हैं, साढ़े सात यूनिट ऑफ वर्क वो साथ में मिलकर कंप्लीट करते हैं। तो होपफुली आपको ये समझ आ चुका होगा कि A plus B plus C एक दिन में कितना काम करते हैं, साढ़े सात यूनिट पर डे वो करते हैं। अब क्वेश्चन में ये कहा गया था कि जब उन्होंने साथ में काम किया तो दस दिनों के लिए उन्होंने काम किया, तो मतलब एक दिन में करते हैं साढ़े सात, तो दस दिनों में कितना करेंगे, करेंगे ये आ जाएगा आपका पचहत्तर यूनिट उन्होंने काम कंप्लीट कर लिया, कितने, दस दिनों में। तो टोटल कितना काम था आपके पास, वो था आपके पास वन ट्वेंटी यूनिट। तो अब रिमेनिंग काम यानी कि जो काम बचा है वो कितना है, एक सौ बीस में से आप जितना हो चुका है पचहत्तर जो दस दिनों में हुआ, तो कितना बचा आपके पास फोर्टी फाइव यूनिट। तो ये काम आपके कंप्लीट करना होगा ए को। तो अब देखते हैं ए इस काम को कितने दिनों में कंप्लीट कर लेगा। तो देखिए आपको पता है A plus B plus C कितना है सेवन पॉइंट फाइव, इनका जो पर डे वर्क है। अगर आपको ए की वैल्यू निकालनी है मतलब आपको बी और सी को बाहर करना होगा। तो आपको पता है बी और सी का जो अभी हमने निकाला था, बी और सी का कितना आया था बी, जब आपने वन यहाँ पे देखिए B and C same work को ट्वेंटी फोर डेज में करते हैं और टोटल वर्क था आपके पास वन ट्वेंटी, तो हमने एक सौ बीस को चौबीस से भाग दिया था तो हमारे पास आया था पाँच। तो बी और सी की जगह आप क्या लिख सकते हैं, पाँच इक्वल टू सेवन पॉइंट फाइव, क्योंकि बी और सी एक दिन में कितना काम करते हैं, पाँच यूनिट। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, seven point five minus five equal to two point five. तो अब आपको पता चल चुका है कि ए आपका एक दिन में कितना काम करता है, two point five unit of work. और आपको ये भी पता चल चुका है कि जो आपका रिमेनिंग, रिमेनिंग वर्क है यानी कि जो बचा हुआ काम है वो कितना है, twenty sorry forty five unit. तो आपको पता है ए एक दिन में कितना काम करता है, टू पॉइंट फाइव यूनिट वर्क वो करता है। तो यहाँ से वो फोर्टी फाइव यूनिट को कंप्लीट करने में कितना टाइम लेगा, फोर्टी फाइव को आप टू पॉइंट फाइव से भाग कर दीजिए तो ये आपके पास आता है एटीन। तो यही आपका राइट आंसर होगा, उसे उस काम को कंप्लीट करने में कितने दिन लगे, तो उसको कितने दिन लगे, एटीन डेज। होपफुली आपको ये क्वेश्चन समझ आया हो। देखिए क्वेश्चन को समझाकर मुझे भी अच्छा लगता है। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं इनकेस आपको कोई भी डाउट होता है। अगर आपको वीडियो देखिए पसंद आ रही है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत से लोग चैनल पर विजिट करते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो please it's a request, please subscribe करें।
नेक्स्ट है आपका a certain sum amounts to dash in two years at eight per annum compound interest the sum is. Question ये है आपका कि आपका पहली तो बात ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, आपको बताना है कि आपने जो सम यानी कि जो आपका अमाउंट है, अमाउंट क्या होता है, अमाउंट को अगर हम हिंदी में बात करें वो होता है आपका मिश्र धन। मिश्र धन का मतलब ये होता है जो आपका प्रिंसिपल, प्रिंसिपल होता है हमारा मूलधन, मूलधन जमा आपका जो ब्याज होता है वो होता है मिश्र धन। मतलब जो जैसे अगर हम बैंक से आपका लोन लेते हैं, मान लीजिए आपने दस हज़ार का लोन लिया और उसमें आपको पाँच हज़ार मान लीजिए ब्याज लगा, तो आप कितना मिश्र धन देंगे, दस हज़ार जो आपने मूलधन लिया था जमा पाँच हज़ार जो उस पर ब्याज लगा है, तो मिश्र धन कितना हुआ पंद्रह हज़ार। तो वही हमारा अमाउंट हो गया है। Per annum compound interest, compound interest तो आपको पता ही होगा क्योंकि अगर आपने सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चन किए हैं तो आपको बताना है कि ये जो मूलधन है वो कितना रहा होगा जब आपका मिश्र धन कितना है फिफ्टी एट थर्टी टू यानी कि पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये, वो भी आपको बताना है दो साल में। और जो आपका दर है ब्याज की वो कितनी है, वो है आपकी एट परसेंट। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे कर सकते हैं। आपको पता है अमाउंट यानी कि देखिए मैं साथ साथ में बोलता भी जाऊंगा हिंदी में भी तो आप समझते भी जाइए। अमाउंट यानी कि जो आपका मिश्र धन है वो कितना है, वो आपका पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये। आपको जो रेट यानी कि जो दर दी गई है वो कितनी, एट परसेंट। तो आठ बटे सौ, जब हम इसे काटेंगे तो ये आ जाएगा दो बटे पच्चीस। तो दो बटे पच्चीस का मतलब ये है, अगर आप इसे देखें, आप इसे लिख सकते हैं पच्चीस रेशियो ट्वेंटी सेवन, कुछ नहीं किया, पच्चीस ऐसे रहने दिया और इसमें आपने दो ऐड कर दिया तो बना ट्वेंटी सेवन। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास मूलधन यानी कि जो आपके पास प्रिंसिपल है वो अगर ट्वेंटी फाइव रहा होगा यानी कि पच्चीस रुपये रहा होगा, तो आपके पास जो आपका अमाउंट यानी कि जो मिश्र धन है वो कितना रहा होगा, वो अमाउंट जो है आपका आ, कितना बना होगा ट्वेंटी सेवन। मतलब कि अगर आपने बैंक से पच्चीस रुपये लोन लिए थे तो आपको विद ब्याज वो कितने रिटर्न करने होंगे, ट्वेंटी सेवन। इसी से आप यही समझ सकते हैं। तो आपसे ये भी कहा गया है कि जो आपका रेट है वो एट परसेंट है और वो फिक्स्ड है कितने सालों के लिए, वो फिक्स्ड है आपके दो सालों के लिए, ठीक है, टू इयर्स के लिए आपके लिए वो फिक्स्ड है। जब टू इयर्स के लिए फिक्स्ड होगी कंपाउंड इंटरेस्ट में तो आपको क्या करना है, इसका स्क्वायर कर देना है। तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर कितना था, सिक्स ट्वेंटी फाइव रेशियो, और ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर कितना होता है, सेवन ट्वेंटी नाइन। तो इससे आगे हम कंटिन्यू करेंगे, सिक्सटी फाइव रेशियो सेवन ट्वेंटी नाइन। ये मैंने तब किया जब आपके पास रेट फिक्स्ड है, इनकेस रेट फिक्स्ड नहीं होती है तब आप इसका स्क्वायर नहीं करते हैं। तो मुझे पता है ये आपका क्या है, अमाउंट है, यानी कि मिश्र धन, ये आपका प्रिंसिपल है जो आपसे पूछा गया है। तो सेवन, अब आपको पता है आपके पास अमाउंट कितना है, रेशियो के, इसी रेशियो के हिसाब से चल रहे हैं। अमाउंट पता है आपको कितना है, वो है आपका पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस। तो अगर आप सात सौ, अगर पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस को सात सौ उनतीस से अगर आप भाग दें तो कितना होगा, या कितना उसमें गुना करें तो होता है आठ से जब आप गुना करेंगे तो ये आता है पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस। तो इसी तरीके से जब आपका अमाउंट आपको पता चल चुका था कि पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस है, तो इसमें आपने एट से ही मल्टीप्लाई करना था। तो जो आता है आपके पास पाँच को आठ से करेंगे चालीस, आठ दूनी सोलह चार बीस, और आठ एट और सिक्स करेंगे फोर्टी एट, फोर्टी एट में दो जोड़े तो फिफ्टी, ठीक है। तो आपके पास आंसर आता है फाइव थाउजेंड यानी कि पाँच हज़ार। तो कहने की बात ये थी कि आपने इजीली इस क्वेश्चन को कर लिया है। आपके पास मिश्र धन यानी कि जो अमाउंट था वो दिया गया था और इससे आपको बताना था कि ये तो आपका विद ब्याज बना, आपको बताना कि आपने पैसा कितना उधार लिया था, कितना मूलधन लिया था, आपको वो बताना था। क्वेश्चन की स्टार्टिंग बतानी थी। तो आपने कुछ नहीं किया, आपने क्या किया, जो आपके पास रेट थी, रेट आपकी एट बाई हंड्रेड बनी थी एट परसेंट, तो आपने टू बाई ट्वेंटी फाइव कर लिया, मतलब आपका जो ट्वेंटी फाइव था वो आपका प्रिंसिपल यानी कि मूलधन हमने मान लिया और ट्वेंटी सेवन आपका बना अमाउंट। तो उसी रेशियो के हिसाब से, क्योंकि साथ साथ ही बड़े होंगे दोनों, तो आपने ट्वेंटी सेवन को इन दोनों का स्क्वायर कर लिया, क्योंकि आपकी जो रेट थी वो दो साल के लिए फिक्स थी, तो स्क्वायर करने के बाद आपने उतने पार्ट्स उसमें मल्टीप्लाई कर दिया और आपके पास आंसर आ गया। होपफुली आपको ये समझ आया हो, अगर नहीं आया तो आप प्लीज़ मुझसे Telegram पर ज़रूर पूछ लें। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी फाइव थाउजेंड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रवि ने <coughs> हम सॉरी रवि ने कुछ टॉफी ली और उससे उसने क्या किया, रेट ऑफ ट्वेंटी सेवन, उसने चालीस रुपए में सत्ताईस टॉफ़ियाँ बेच दी, सॉरी सत्ताईस उसने जो टॉफ़ियाँ हैं वो खरीदी चालीस रुपए में और उन्हें उसने सेल कर दिया अठारह टॉफ़ीज को बत्तीस रुपए में। तो आपको बताना उसकी प्रॉफिट जो हुई वो कितने परसेंट हुई। तो हमने क्या बात करी कि हम सबसे पहले यहाँ पर क्या कर लेते हैं कि हम इसका कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य ज्ञात कर लेते हैं। तो कैसे निकलेगा, अगर हम सीपी अगर मैंने मान लिया कॉस्ट प्राइस, तो वो कैसे निकलेगा, सत्ताईस टॉफ़ियाँ उसने चालीस रुपए में बेची, मतलब एक टॉफ़ी का रेट कितना आ गया मेरे पास, एक टॉफ़ी का रेट आपके पास आ चुका है चालीस बटा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। इसे हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। And sold them at the rate of, तो यहाँ पे यानी कि सेलिंग प्राइस कितना है, बत्तीस रुपए में उसने बेची है अट्ठारह टॉफ़ी। तो आप यहाँ से इसे नोट कर लें। तो यहाँ पर जो सीपी यानी कि जो आपका क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य की जो रेशो आई है वो कितनी आई है, फोर्टी बाई ट्वेंटी सेवन और थर्टी टू बाई एटीन, नौ तिया सत्ताईस, आठ चौके बत्तीस, नौ दूनी अठारह और आठ पंजे चालीस। तो यहाँ से आपके पास आता है फोर को टू पे कर लिया आपने, तो जो काट कर आता है आपके पास आता है five by three ratio two by one. तो यहाँ से आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपके पास आता है फाइव इंटू रेशियो सिक्स। तो आपके पास एक रेशियो आती है फाइव रेशियो, ये आपका सी पी होगा और ये आपका एस पी। तो आपको कन्फ्यूज़न ये हो सकता था कि पाँच और छः, छः ही एस पी क्यों हुआ, क्योंकि देखिए आपके पास प्रॉफिट हो रहा होगा। जब आपका जो क्रय मूल्य कम होगा, यानी कि जो आपका खरीद खरीदा आपने कम में है और बेचा ज़्यादा में, तभी तो आपका सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा। तो आपसे पूछा गया कि आपकी प्रॉफिट परसेंटेज कितनी है। तो अगर आप इसमें सीपी और एसपी में अगर आप देखें तो कितने का डिफरेंस है, एक का, मतलब आपके पास एक यूनिट अगर आपके पास गेन हुआ होगा या प्रॉफिट हुआ होगा, डिवाइडेड बाय आपका हमेशा ही कॉस्ट प्राइस पर होता है, क्रय मूल्य पर डिवाइडेड बाय फाइव, क्योंकि फाइव और रेशियो सिक्स था, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो यहाँ से अगर आप इसे करेंगे तो ये आएगा आपके पास ट्वेंटी परसेंट। अगर आप इसे काटेंगे फाइव टू हंड्रेड, तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ट्वेंटी परसेंट। हमने कुछ नहीं किया, हमने यहाँ से इसका सीपी निकाल लिया फोर्टी बाई ट्वेंटी सेवन और इसका एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य निकाल लिया थर्टी टू बाई एटीन। हमने इसकी रेशियोज को मैनिपुलेट किया, सॉल्व किया और वहीं से ही हमने यहाँ से आपकी प्रॉफिट परसेंटेज निकाल दी। तो ये आपका option is the right answer. Next question है आपका सिंप्लीफिकेशन पे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बट अगर हम बेसिक फंडा यूज़ ना करें तो गलत भी हो सकता है। तो आपको करना क्या है, आप कुछ नहीं करना है, जितने भी आपकी ये देखिए एक छोटा सा फंडा अगर जिनका मैथ्स कमज़ोर होगा, अदरवाइज तो मुझे लगता है कि सभी को ही आता होगा, बट सम टाइम नहीं भी आता तो कोई बात नहीं। मान लीजिए सेवन ट्वेंटी है, इतनी सी बात हम देखते हैं, तो इसको हम सॉल्व करने के लिए और तरीके से भी लिख सकते हैं। सेवन ट्वेंटी इंटू, जब आपने इस डिवीजन वाले साइन को मल्टीप्लिकेशन में चेंज किया तो आप क्या करेंगे, इसे वन बाय कर देंगे, चाहे कोई भी वैल्यू, तो थ्री सिक्सटी को मैंने वन बाय थ्री सिक्सटी कर दिया। तो आप देखते हैं आपको कुछ नहीं करना है, जितने भी आपका डिवीजन है उन्हें आपको डिवाइड में कर लेना, one three sixty divided into one by twenty. देखिए मैंने कहा ना कि आपको सारे को मल्टीप्लिकेशन में ही कर लेना कर लेना है, तो आपकी जो वैल्यू है नीचे चली जाएगी। तो यहाँ पर आपके पास आएगा वन थर्टी, आप इसे ऐसे ही रहने दें। तो यहाँ से आप कैंसिल कर लें, थर्टी सिक्स दो पे चला जाएगा सेवेंटी टू, फिर ये चला जाएगा आपका सिक्सटी पे, और फिर आपका ये बनता है सिक्सटी इंटू थर्टी कितना होता है आपके एटीन हंड्रेड। तो आपके पास जो रेशियो बचती है बनती है एटीन हंड्रेड। तो एटीन से एटीन गया वन बाय हंड्रेड। तो यहाँ पर वन बाय हंड्रेड को हम कैसे लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो वन। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा option C zero point zero one. Next है आपका, ये भी आपका सिंप्लीफिकेशन का ही क्वेश्चन है, thirty six minus two this and that. तो आइए देखिए हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बोर्ड मास का आपको पता ही है, बोर्ड मास। सबसे पहले आपको ब्रैकेट्स ओपन करनी होती है, फिर आप सबसे पहले डिवीजन करते हैं यानी कि भाग, फिर आप गुना करते हैं, एडिशन सब्सट्रैक्शंस आप खुद देख सकते हैं जिस तरीके से आपको सही लगे। थर्टी सिक्स माइनस टू बीस ऐसे ही लिख दीजिए। मैंने कहा कि सबसे पहले भाग करते हैं, तो बारह भाग चार कितना आएगा, तीन, और तीन और तीन को हम यहाँ से मल्टीप्लाई कर देंगे और minus two into two, two कितना हुआ माइनस फोर, और ये बाहर आपका जो था वो है टेन। तो यहाँ थर्टी सिक्स माइनस टू बीस प्लस नाइन कितना हुआ twenty nine, twenty nine minus four plus ten. तो यहाँ से क्या होगा छत्तीस माइनस उनतीस में से अगर आप चार करें तो कितना आएगा पच्चीस, पच्चीस को आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास आएगा, पचास प्लस टेन, पचास में अगर आप टेन जोड़ें तो कितना आता है, ये आता है आपके पास, सॉरी थर्टी सिक्स में अगर आप टेन जोड़ेंगे, माइनस फिफ्टी में अगर आप टेन जोड़ते हैं तो कितना आता है आपके पास माइनस फोर्टी आता है। अगर आप इसे सॉल्व करें माइनस फिफ्टी प्लस टेन तो ये आता है आपके पास माइनस फोर्टी, और थर्टी सिक्स में जब आप माइनस फोर्टी जोड़ेंगे तो कितना आता है आपके पास माइनस फोर, क्योंकि यहाँ पे फोर्टी जो है वो बड़ा है माइनस का और साइन उसके साथ है। तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा आपके पास ऑप्शन बी माइनस फोर। तो होपफुली आपको ये भी समझ आया होगा। अदरवाइज आप यहाँ पर क्या मिस्टेक कर सकते थे अगर ऑप्शंस इस तरीके से फ्रेम होते। अगर यहाँ पर यहाँ पर आप ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व आप यहाँ पर डिवीजन ना करते और आप अगर यहाँ पर मल्टीप्लाई ही कर लेते four into three minus two into two plus ten, तो देखिए आंसर क्या बनता, थर्टी सिक्स माइनस टू बीस, बीस, अब यहाँ पर अगर आप भाग करते तो आता है बारह को बारह से करेंगे तो एक आएगा, ठीक है, plus one minus four plus ten, thirty six, sorry thirty six minus two, ये बीस और एक इक्कीस, इक्कीस में से चार गए कितना होता है, इक्कीस में से चार गए तो सत्रह प्लस टेन, सत्रह दूना चौंतीस, ये आपके पास बना था छत्तीस माइनस चौंतीस प्लस टेन, तो ये कितना बनना था आपके पास, छत्तीस और दस छियालीस, छियालीस में से अगर आप चौंतीस करते तो आता आपके पास एट। अगर यहाँ पर ऑप्शन में एट होता तो शायद कुछ लोग वहाँ पर आपका एट भी करके आते। तो देखिए चीज़ें होती हैं, मिस्टेक सभी से होती हैं, तो आपको ऐसी मिस्टेक एग्ज़ाम में नहीं करके आनी। तो मैंने आपको ये भी बता दिया, एग्जामिनर अगर एट आपको ऑप्शन में डाल देता, अगर आपने एक सिंपल सी गलती कर दी होती तो होपफुली ऐसा ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एज से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन ये कहता है कि दस साल पहले जो फादर और सन है उनकी जो आयु ही जो रेशो है यानी कि अनुपात है वो थ्री टू वन है और दस साल बाद वो टू इस टू वन बन जाता है। तो आपको बताना कि सन की प्रेजेंट एज कितनी है। तो आइए देखते हैं कैसे करते हैं। मान लीजिए आपकी ये फादर की एज का रेशो, ये सन की, तो दस साल पहले यानी कि कितना है वो है थ्री इस टू वन, दस साल बाद कितनी है वो है आपका टू इस टू वन। तो टोटल टाइम स्पैन कितना हुआ ट्वेंटी ईयर्स का। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो इनका जो रेशियो का जो डिफरेंस है वो कितना है, वन पार्ट मान लेते हैं इक्वल टू, यहाँ पर तो ज़ीरो पार्ट आ जाता है तो ये इक्वल नहीं होता। तो हमने क्या करना है, क्योंकि उन दोनों की जो डिफरेंस होना चाहिए था आयु का, उस समानुपात से ही तो बढ़ना चाहिए था। ठीक है, मान लीजिए अगर आपका बेटा दस साल का था और आपका जो फादर है तीस साल के, तो जब आपके फादर चालीस के हो जाएंगे तो आपकी जो एज है वो भी तो आपकी एज बीस की हो जाएगी, मतलब सेम सेम ईयर से बढ़ेंगे। तो हमने क्या किया, इस रेशियो को समानुपात लाने के लिए हमने कुछ नहीं किया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कितना डिफरेंस है टू का और यहाँ पर वन का, तो हमने इसे इससे मल्टीप्लाई कर दिया और वन को इससे मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब आपके पास जो रेशियो आती है फादर और सन की वो क्या आती है, देखिए ये तो ऐसे ही रहेगा क्योंकि आपने वन से मल्टीप्लाई किया और नीचे जो रेशियो आती है वो आती है फोर रेशियो टू। तो अगर आप इसका और इसका जो हम बात करते हैं तो यहाँ पर कितना आता है वन का डिफरेंस और यहाँ पर भी वन का डिफरेंस, तो अब सेम आ चुका है। तो ये जो रेशियो थी ये आपकी थी जब आपने दस साल पहले की, और ये जो आपकी रेशियो थी जब आपकी दस साल बाद की, तो टोटल जो आपका टाइम स्पैन था वो कितना था। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो आपका ये है वो कितने पार्ट के, एक पार्ट है वो कितने के बराबर हुआ है, वो हुआ आपके ट्वेंटी पार्ट से, क्योंकि आप जो ये रेशियोज हैं वो आप ट्वेंटी ईयर्स की ले रहे हैं और जो इनका डिफरेंस है तो वो भी <coughs> आपका बीस साल का ही होना चाहिए। और यहाँ पर आपके पास दोनों का डिफरेंस कितना है तो वो है आपका वन पार्ट का, वन पार्ट आपका इक्वल हुआ ट्वेंटी ईयर्स के। तो अगर किसी की आयु पहले कभी बीस साल रही होगी आज से दस साल पहले, तो आज उसकी आयु कितनी होगी, अगर आप बीस में दस जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा तीस। यही आपका राइट आंसर है।
लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर तो हमारे पास एक पार्ट किसके बराबर था, बीस के, तो टू पार्ट कितने किसके बराबर हो जाएगा यहाँ पर, टू इंटू ट्वेंटी फोर्टी। तो ये है आपकी एज दस साल पहले की जो आपकी सन की है। तो आज से उसकी जो प्रेजेंट एज यानी कि पिछले दस साल पहले कितनी होगी, ten minus forty minus ten कितना, थर्टी। तो हमने देखिए इजीली इस क्वेश्चन को कर लिया, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी थर्टी। आपको कुछ नहीं करना था, आपको सिर्फ रेशियोज को पहले उनका डिफरेंस सेम करना था, जो आपका डिफरेंस आना था, और आपने टोटल कितने साल की बात करी, पहले दस साल की और दस बाद के दस साल की, जो रेशियो में टोटल टाइम स्पैन की कितनी बात करी, ट्वेंटी ईयर्स की, तो आपने जो वन रेशियो था वो आपका इक्वल हो गया ट्वेंटी के। तो जब हमने यहाँ से इसे मल्टीप्लाई कर दिया तो एक इंटू ट्वेंटी कितना आया, बीस। तो आपसे पूछा गया था कि ये तो था आपका जब बीस साल पहले, ठीक है, ये आपका सॉरी ये आपका जो था बीस साल पहले, तो आपने इसमें टेन ऐड कर दिया, twenty plus ten thirty. But यहाँ पर, यहाँ पर जो रेशियो दी गई थी, जो हमारी फाइनल रेशियो बनी थी फोर रेशियो टू, तो मैंने टू को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया फोर्टी। बट ये रेशियो थी दस साल बाद की, आपको वर्तमान आयु पता करनी थी, तो आपने फोर्टी में से टेन कर दिया, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, तो ऑप्शन, ऑप्शन भी आपका राइट आंसर होगा। इन केस आपको समझ नहीं आया तो आप प्लीज़ Telegram पर मुझे पर्सनल मैसेज में भी पूछ सकते हैं और ग्रुप में भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is used in oven. Oven में आप किन किरणों का उपयोग करते हैं? तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी माइक्रोवेव्स। आपने सुना भी होगा कि माइक्रोवेव अवन, तो आप उससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। ऑप्शन ए एक्सरेज की बात करते हैं तो इनकी जो खोज की थी वो किसने की थी, वो आपके जो विलियम रोएंटजेन, रोएंट, रोएंटजेन थे, इन्होंने ही आपकी एक्सरेज की खोज की थी, तो आप ये भी याद रख सकते हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। Which of the generally present in tonics, tonics में आपका क्या पाया जाता है? ऑप्शन है ethanol. When a solid is heated in turns directly into gas. Question ये है कि जब आप किसी ठोस को गर्म करते हैं तो वो सीधा गैस में बदल जाता है, इस प्रक्रिया को आप क्या कहते हैं? इस प्रक्रिया को कहते हैं हम सब्लिमेशन, यानी कि ऊर्ध्वपातक। जनरली देखिए अगर आप पहले ठोस से आपका तरल अवस्था में आता है कोई भी, जब आप गर्म करते हैं फिर उसके बाद वो आपकी गैसीय अवस्था में जाता है, लेकिन जब आपका वो ठोस से डायरेक्ट गैस में बदल जाता है तो आपका हुआ सब्लिमेशन। बात करते हैं कंडेंसेशन की। कंडेंसेशन आप जनरली इस घटना को देख सकते हैं जब आप फ्रिज में से गर्मियों में अगर आप कोई भी कोल्ड ड्रिंक बाहर निकालते हैं तो जो उसकी कैन पर आपने पानी पानी या वाटर मॉलिक्यूल्स देखा होगा, वही आपका क्या होता है, कंडेंसेशन। इवेपोरेशन आपको पता है, जब आप पानी को गर्म करते हैं जो भाप बनती है वही आपकी इवेपोरेशन होती है।
Soda ash is the name for, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया सोडा ऐश का क्या नाम है, इसका जो आंसर है एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट। देखिए जो आपका सोडा ऐश है जनरली आपका यूज़ होता है या तो ग्लास मैन्युफैक्चरिंग में या डिटर्जेंट में या सोप मैन्युफैक्चरिंग में, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ozone depletion in the stratosphere is mainly caused by, जो समता अपमंडल में आप ओजोन रिक्तीकरण किसके कारण होता है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जनरली बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओजोन लेयर आपकी जो है वो कहाँ पाई जाती है, कौन सी लेयर में पाई जाती है, तो स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल में आपकी ओजोन लेयर पाई जाती है। ओजोन डे आप कब सेलिब्रेट करते हैं, कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया है सिक्सटीन ऑफ सितंबर को। आपको मुझे बताना है इन तीन ऑप्शंस में से एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीनों भी हो सकते हैं। आपको बताना है कि जो आपकी एसिड रेन है यानी कि जो आपकी अम्लीय वर्षा है वो किन के कारण होती है, कौन उसके मेन रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स होते हैं इन केमिकल्स में से आपको मुझे बताना है। नेक्स्ट है आपका bacteria which is found in intestine of human, मनुष्य की आंत में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए इसेक्रियाई कोलाई, या जिसे हम जनरली ई कोलाई भी कहते हैं। ये आपके पास अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा वाइब्रो कॉलेरा, तो ये आपका जो जनरली आपको जो कॉलेरा डिजीज होता है वो इसी के कारण होता है। नेक्स्ट है आपके पास which of the following disease is caused by virus, virus के कारण कौन सी बीमारी होती है। <coughs> ऑप्शन ए स्मॉल पॉक्स जिसे हम छोटी माता भी कहते हैं, तो ये आपका वायरस के कारण यानी कि विषाणु के कारण होता है। बात करते हैं अगर आप ट्यूबरक्लोसिस की, तो जो आपका ट्यूबरक्लोसिस होता है वो आपका बैक्टीरिया के कारण होता है, और जो आपका मलेरिया होता है वो भी आपका बैक्टीरिया के कारण होता है। आपको बताना मुझे जो कॉलेरा यानी कि हैजा होता है वो बैक्टीरिया के कारण होता है या वायरस के कारण होता है या प्रोटोजोआ के कारण होता है, आपको मुझे इस डिजीज़ के बारे में बताना है। बात करते हैं अगर आप वायरस से जो आपके जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक तो आपका डेंगू या जिसे आप डेंगू भी कहते हैं, या आपकी मीजल्स हो, हो, हो सकती हैं, या आपका हेपेटाइटिस हो सकता है, रेबीज़ जो कुत्तों के काटने से होता है तो वो भी आपका कैसे होता है, वो होता है आपका वायरस से। आपका एड्स हो गया, ये आपके सभी किससे होते हैं, ये वायरस यानी कि विषाणु के कारण होता है। आपको मुझे कमेंट करके बताना, देखिए इन क्वेश्चन से ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं और हम क्वेश्चन गलत करके आते हैं। आपको बताना पोलियो किसके कारण होता है, वायरस के कारण, बैक्टीरिया के कारण या प्रोटोजोआ के कारण।
नेक्स्ट है आपका which is good source of vitamin C. तो देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले बात करते हैं राइट आंसर की, good source of vitamin C यानी कि सबसे ज़्यादा अच्छा सोर्स कौन है विटामिन सी का, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी आंवला। और आंवला को ही हम एक और नाम से जानते हैं, इंडियन हर्बल डॉक्टर। कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किसे हम हर्बल डॉक्टर के नाम से जान, जानते हैं, इंडियन हर्बल डॉक्टर के, तो आप बता सकते हैं आंवला। अगर देखिए यहाँ पर मैं आपकी तुलसी और अश्वगंधा ऐड कर देता तो ये क्वेश्चन हर्बल डॉक्टर वाला बहुत टफ हो जाता। अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ आप इसे नोट डाउन कर लें। आपका लेमन यानी कि जो नींबू होता है, संतरा होता है, इनमें भी आपकी विटामिन सी ही होती है। बात करते हैं विटामिन सी, इसमें आपका जो सिट्रिक एसिड होता है, सिट्रिक अम्ल पाया जाता है आपका विटामिन सी में। और विटामिन सी का जो केमिकल नेम होता है वो होता है आपका एस्कॉर्बिक एसिड। कई बार ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, एस्कॉर्बिक एसिड। और जो विटामिन सी होती है जनरली आपके जो अगर आपकी डेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, आपकी दांतों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। जनरली आपके जो खट्टे पदार्थ होते हैं उसमें आपकी विटामिन सी पाई जाती है, आप सभी को पता है। नेक्स्ट है आपका transformer is a device to convert. आपको पता है ट्रांसफार्मर जो हमारे लगे होते हैं वो क्या है, उसका क्या काम है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option C, low voltage AC into high voltage AC. जो आपका अल्टरनेटिव करंट होता है उसको लो वोल्टेज एसी को ये हाई वोल्टेज एसी में कन्वर्ट करते हैं। आपके दो टाइप के ट्रांसफार्मर होते हैं, स्टेप, स्टेप अप और स्टेप डाउन। उसे पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इतना ही आप याद रख लें। फिर आता है mechanical energy into electrical energy. ये कौन काम करता है? ये काम करता है आपका डायनमो। डायनमो जो आपका है वो आपका मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। डायनमो का देखिए मुझे हिंदी में मतलब नहीं पता है, बट जनरली डायनमो ही होता है। नेक्स्ट है आपका device which is use to measure very high temperature. देखिए ये तो बहुत सी जनरल सी इंग्लिश है, इसीलिए मैंने इसे हिंदी में नहीं लिखा है, मेरा भी टाइम सेव हो जाता है और इतनी तो सभी जानते हैं। तो हाई टेम्परेचर को अगर आपको मेजर करना हो तो आप किसे यूज़ करते हैं? आपके जो पायरोमीटर्स होते हैं आप इन्हें यूज़ करते हैं। थर्मोमीटर तो देखिए जनरल सी टेम्परेचर रेंज होती है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं। बात करते हैं आपके कैलोरीमीटर। अगर आपको किसी केमिकल रिएक्शन की हीट एनर्जी को मेज़र करना है, हीट कैपेसिटी को मेज़र करना है, तो आप कैलोरीमीटर को यूज़ करते हैं। बैरोमीटर आपको पता है, अगर आपको वायुमंडलीय दाब को यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अगर आपको मेज़र करना होता है तो आप बैरोमीटर का यूज़ करते हैं।
बात करते हैं अगर हम यहाँ से आ, तो प्रेशर का अगर हम देखते हैं तो हम एक यूनिट होती है पास्कल, तो आप ज़रूर याद रखें वायुमंडलीय दाब हम किसमें मेज़र करते हैं, जनरली पास्कल में हम मेज़र करते हैं यानी कि मापते हैं। और जिससे हम ब्लड प्रेशर ह्यूमन जो हम अपना उसका ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं वो किससे करते हैं, आपका एक डिवाइस होता है स्फिग्मो स्फिग्मो मैनोमीटर, ठीक है, स्फिग्मो मैनोमीटर होता है वो, उससे हम आपका ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं। तो होपफुली आपको यहाँ से क्वेश्चन समझ आए होंगे। देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is the example of ideal black body. Adarsh black body का उदाहरण क्या है? तो आपके पास चार ऑप्शन है। तो इसका जो राइट आंसर है option A, a pin hole box. अगर आपने, जब हम नए शूज़ लेते हैं जो उसका बॉक्स आता है, अगर आप उसके अपर पार्ट में होल करें तो आपको वो होल दूर से ब्लैक कलर का नज़र आएगा। उससे क्या मतलब होता है, पता ये चलता है कि जितनी भी लाइट इस होल में गई है वो रिफ्लेक्ट नहीं हुई है, वो अवशोषित यानी कि एब्जॉर्ब हुई है। और ब्लैक बॉडी वही होती है जो जो उस पर लाइट पड़ती है वो उसे मैक्सिमम जो उसका अमाउंट होती है उसे अवशोषित कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है और रिफ्लेक्ट नहीं करती है। तो वही यहाँ पर आपका राइट आंसर हुआ अ पिन होल बॉक्स। तो ये थे आपके जनरल साइंस और मैथमेटिक्स के क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपके reasoning के। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका नंबर सीरीज से। तो देखिए कैसे कर सकते हैं इसे हम। 24 को अगर आप थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करें और इसमें तीन ऐड करें तो आपके पास कितना आता है, थर्टी नाइन। बारह और बारह तीन छत्तीस और तीन उनतालीस, मैंने इसे काट दिया। फिर अगर आप थर्टी नाइन से ट्वेंटी नाइन बनाना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करें, तेरह दूना छब्बीस और इसमें तीन ऐड कर दें तो आ जाता है ट्वेंटी नाइन। तो आपके पास जो एक pattern है, कैसे फर्स्ट नंबर को आपने मल्टीप्लाई किया थ्री बाई टू से और उसमें तीन ऐड कर दिया, फिर नेक्स्ट को आपने मल्टीप्लाई किया टू बाई थ्री से और प्लस थ्री ऐड कर दिया, तो लास्ट जो नंबर होगा वो कैसे होगा, थर्टी फोर को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं थ्री बाई टू से तो ये कट जाता है सत्रह गुणा चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन और इसमें तीन ऐड कर देते हैं तो ये बन जाता है आपका पास ऑप्शन ए फिफ्टी फोर। नेक्स्ट है आपके पास एक सीरीज दी गई है, यहाँ पर देखिए सेवन ट्वेंटी टू नहीं होगा, सेवनटीन ट्वेंटी वन होगा, तो आप ये ध्यान रखें। तो देखिए इसमें क्या होगा, अगर आप बारह का क्यूब करें और बारह के क्यूब में से अगर आप सात घटा दें, बारह का क्यूब कितना होता है या बारह का जो घन होता है वो कितना होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, उसमें से अगर आप सात माइनस कर दें तो आपके पास आ जाता है सत्रह सौ इक्कीस। इसी तरीके से नेक्स्ट होगा अगर आपका थर्टीन क्यूब माइनस सेवन, ये होता है आपका बारह सौ सत्तानवे, सत्तानवे में से सात गए बारह सौ नब्बे आ जाएगा। तो ये भी आपके पास कंफर्म होगा कि सारे जो नंबर हैं उनमें से आप नंबर को माइनस कर रहे हैं और वो सारे जितने भी हैं वो आपके नंबर्स हैं वो आपके क्यूब्स हैं। तो ये हो गया बारह का क्यूब, ये हो गया तेरह का क्यूब। अब देखते हैं चौदह का क्यूब, तो चौदह का क्यूब कितना होगा, ये होता है आपके पास सत्ताईस सौ चौवालीस। अगर इसमें से आप ग्यारह माइनस कर देते हैं तो आपके पास बचता है सत्ताईस सौ तैंतीस। तो देखिए जो भी हम नंबर घटा रहे हैं, ये सात घटा रहे हैं, ग्यारह घटा रहे हैं, होते हैं आपकी अभाज्य संख्या। तो आपको अभाज्य संख्याओं को ही घटाना है जो सिर्फ अपने आप से ही भाग होते हैं। सात, ग्यारह, नेक्स्ट होगा आपका तेरह, फिर हो जाएगा सत्रह, फिर हो जाएगा आपके पास उन्नीस। तो देखिए यहाँ पर आपने घटाया तेरह, सॉरी सात, यहाँ पर भी सात, फिर यहाँ पर आपने घटाया ग्यारह, फिर यहाँ पर आपने घटाया तेरह, यहाँ पर आपने घटाया सत्रह, ठीक है। फिर ये बन चुका था आपका बारह का क्यूब, ये तेरह का क्यूब, ये चौदह का क्यूब, ये पंद्रह का क्यूब, ये सोलह का क्यूब। नेक्स्ट आपके पास आता है सेवनटीन का क्यूब माइनस, और आप यहाँ से माइनस करेंगे नाइनटीन, तो ये सेवनटीन का क्यूब कितना बनता है, चार हज़ार नौ सौ तेरह माइनस नाइनटीन, तो कितना बनता है, जब आप चार हज़ार नौ सौ तेरह में से उन्नीस को माइनस करते हैं तो आपके पास आता है फोर एट नाइन फोर। तो आपका जो राइट आंसर है option B four eight nine four. Next है आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आपकी जो लेटर सीरीज है, देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। ये आपके टोटल आपको काउंट कर लेना, तो ये है फिफ्टीन, और आपको पेयर बना लेना, या तो थ्री के पाँच पेयर बने या पाँच के थ्री पेयर। तो मैंने फाइव के थ्री पेयर बनाए, एक दो तीन चार पाँच, एक दो थ्री, और ये बन चुका है आपके पास, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर सी सी है, मतलब सी के बाद सी रहा होगा या सी के पहले सी रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए सी है तो सी के पहले सी रहा होगा, यहाँ पर भी आपके पास सी है तो सी के पहले सी रहा होगा। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो ये बी है, बी के बाद क्या आता है आपके पास सी सी। तो यहाँ पर मैंने मान लिया कि यहाँ पर आपके पास आएगा बी के बाद सी सी, तो आपके ये pattern सही बैठ रहा है। तो अब आपको फाइंड आउट करने की बाकी कैसे हो सकते हैं। तो अगर आप देखें यहाँ पर आपके पास बन रहा है <coughs> A B C C, A B C C. तो अगर बी से पहले यहाँ पर क्या रहा होगा, यहाँ पर रहा होगा ए। तो आपके पास जो सीरीज बन रही है अभी बन रही ए ए बी सी सी, मतलब यहाँ के पास फिर से आपके पास ये जो आपके पास बन रहा है ए ए बी, तो यहाँ पर भी आपके पास क्या आएगा ए ए बी, और यहाँ पर आपके पास फिर से क्या आएगा सीरीज बन रही ए ए बी सी सी, तो ए ए बी सी सी, तो फिर से आपके पास आएगा ए ए बी सी सी। तो आपके पास जो हमने बनाया ये बना आपके पास ए सी ए और सी ए बी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है ए सी ए सी ए बी, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। देखिए सारे आपके, अ, स्मॉल लेटर्स में होंगे, ये ऑटोमेटिकली ही कैपिटल हो गए, तो आप इसे निगलेक्ट कर दें, बाकी आपका सारा क्वेश्चन सही है। ए सी ए सी ए बी इसका जो है राइट आंसर। इन केस अगर आपसे क्वेश्चन pattern नहीं बन पा रहा है एग्जाम में तो आपको कुछ नहीं करना, आपको इनको आप पुट कर लीजिए, आपके पास उसी तरीके से आप pattern बना लीजिए, तो आपके पास कोई ना कोई सही आंसर बैठ जाएगा। इन केस आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है और आपके पास टाइम है। तो आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एनालॉजी से, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉग विजिबिलिटी और एड्स आपको बताना है। तो कोहरा या दृश्यता एड्स का रिलेशन किसके साथ है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी रेजिस्टेंस। अब आप कह सकते हैं कि सर ये वायरस भी है, ये देखिए जब आपकी जो फॉग होती है, जो कोहरा होता है, वो आपकी जो विजिबिलिटी होती है उसे कम कर देता है। उसी तरीके से जो आपका एड्स होता है, जो आपकी बॉडी की रेजिस्टेंस होती है, आपके जो भी फॉरेन सब्सटेंस होते हैं, बीमारी से लड़ने की जो क्षमता होती है, जो रेजिस्टेंस होती है, एड्स उसे ही खत्म करता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो आंसर है ऑप्शन बी रेजिस्टेंस आएगा। होपफुली आप इस क्वेश्चन को समझे होंगे। नेक्स्ट है आपका चूज ऑड वन आउट, ये तो आपके लिए इजी होना चाहिए। टोमेटो, कैरेट, जिंजर या पोटैटो, टमाटर, गाजर, अदरक और आलू। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे अलग है वो क्या है, वो है आपका टोमेटो, क्योंकि टोमेटो आपका, अ, जो बाकी आपके जितने भी हैं सारे अंडरग्राउंड उगने वाले वेजिटेबल्स हैं, ठीक है। तो जो टोमेटो तो, तो टोमेटो के तो आपको पता ही है कैसे लगते हैं, टमाटर कैसे लगता है, तो या कैसे फल देता है। बाकी जो ये सारे भूमिगत जिन्हें हम कह सकते हैं वो फल देते हैं। तो आप मेरे मतलब समझ रहे हैं, तो ऑप्शन ए टोमेटो आपका यहाँ पर सबसे अलग हुआ, क्योंकि आपको ऑड वन आउट बताना था। नेक्स्ट है आपके पास in certain code language beat written as this and what will be the code of mild. मतलब आपने किसी लैंग्वेज कोड में रिटर्न को ऐसे लिख दिया, आपको बताना है आपने माइल्ड को कैसे लिखा होगा। तो देखिए इसका जो हम कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले आपको बीट का पता करना होगा कि आपने बीट को कैसे लिखा होगा। बीट को लिखा है आपने, जस्ट अ सेकेंड, ये है आपका बीट और ये हो गया आपका वाई वी जेड जी। तो अगर आप बीट का नंबर देखें तो कितना है, टू फाइव, मैं इनके नंबर लिख रहा हूँ, बी का जो नंबर होता है दो होता है, ई का पाँच होता है, ए का वन होता है, टी का ट्वेंटी, टी ट्वेंटी। वाई का कितना होता है, वाई का भी होता है टू फाइव वन ट्वेंटी। अब आप ये कहेंगे कि ये भी शुरू से इतने हो गए, ये कैसे हुए? देखिए स्टार्टिंग से जब आप ए से स्टार्ट करते तो इनका नंबर ऐसे होता है, लेकिन अगर आप जो आपका लास्ट लेटर छब्बीस है अगर आप उसे वन मान लें तो उसका जो नंबर होगा रिवर्स में अगर आप करेंगे तो इस तरीके से इनके ये नंबर आएंगे। तो इसी तरीके से इन्होंने कुछ नहीं किया है, जो फर्स्ट है उन्हें स्टार्टिंग से काउंट किया है और जो आपका कोड दिया गया है उसे उन्होंने रिवर्स से काउंट किया गया, क्योंकि आपके पास जो रिवर्स से काउंटिंग कैसी होगी, देखिए जेड वाई एक्स एक दो तीन। तो आप होपफुली आप बात समझ चुके हैं। तो इसी तरीके से कुछ नहीं किया है। जो माइल्ड है, माइल्ड क्या है, माइल्ड का कोड देखें थर्टीन, स्टार्टिंग से नाइन, ट्वेल्व और फोर। अगर आप इसका लास्ट से देखें तो क्या बनेगा, इसका जो लास्ट से बनेगा N R O W. N का कोड होता है थर्टीन अगर आप लास्ट से काउंट कर रहे हैं, आर का नाइन और ये बारह और ये चार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके पास option D N R O W. Next है आपके पास लिखा गया है कि अगर आपने किसी भाषा में जो आपका जस्ट ए सेकेंड, अगर आप किसी लैंग्वेज कोड में एक दो तीन का मतलब है ब्राइट लिटिल बॉय, एक सौ पैंतालीस का मतलब है टॉल बिग बॉय और छः सौ सैंतीस का मतलब है ब्यूटीफुल लिटिल फ्लावर। तो आपको बताना ब्राइट के लिए आपके पास क्या कोड होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को <coughs> आप कैसे कर सकते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, आपको लिख लेना है bright little boy, bright little boy, और इसका कोड क्या दिया गया, कोड दिया गया वन टू थ्री। नेक्स्ट दिया गया आपके पास एक सौ पैंतालीस tall big boy, tall big boy, तो इसका जो कोड है वो है वन फोर थ्री। और नेक्स्ट दिया गया आपके पास beautiful little flower, beautiful little flower, तो इसका जो कोड दिया गया है वो है आपके पास सिक्स थ्री सेवन। तो देखिए इसे कुछ कैसे करते हैं, अब आपको देखना है यहाँ पर किस तरीके से कोड बनेगा। तो अगर हम ब्राइट की बात करें तो आपका एक तो ब्राइट यहाँ पर आता है और यहाँ पर भी नहीं आता है। तो यहाँ पर देखिए जो कॉमन है, यहाँ पर आपका लिटिल कॉमन है फर्स्ट में, ठीक है, और यहाँ पर आपका जो कॉमन है लिटिल यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी आपका बॉय है और यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर बॉय आपका यहाँ पर भी कॉमन है, यहाँ पर भी कॉमन है। तो यहाँ से देखिए जो लिटिल का जो कोड होगा, लिटिल का जो कोड होगा वो फर्स्ट में भी आता है और थर्ड में भी। तो यहाँ से जो लिटिल का कोड आ जाएगा वो थ्री, क्योंकि यहाँ पर देखिए फर्स्ट फर्स्ट में भी थ्री है और जो आपका थर्ड है उसमें भी थ्री, तो आपका कोड आ जाएगा लिटिल के लिए यहाँ से। अब आपको निकालना है ब्राइट के लिए। देखिए ब्राइट, देखिए आप ब्राइट आपका यहाँ भी आता है, ठीक है, बाकी आपका कहीं भी ब्राइट नहीं आता है और आपके पास आता है ब्यूटीफुल, ठीक है, तो सॉरी बॉय आता है। तो बॉय आप अगर आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी बॉय है, यहाँ पर भी, और यहाँ पर बॉय का कोड एक हो सकता है और यहाँ पर भी, क्योंकि दोनों यहाँ पर कॉमन है, तो यहाँ पर आपका जो कॉमन कोड आ गया बॉय के लिए वो आ गया वन। तो यहाँ पर सिर्फ आपके पास क्या बचा है, यहाँ पर आपके पास बचा है टू। तो यहाँ से आपके पास ब्राइट का जो कोड आ जाएगा वो कितना आएगा, टू। होपफुली आप इस बात को समझे हो। हमें कुछ नहीं करना था, हमें ब्राइट का कोड बताना था। तो मैंने क्या किया, हमारे पास पहली लाइन में तीन कोड थे वन टू थ्री, और तीन ही आपके पास वर्ड थे ब्राइट लिटिल बॉय। तो ऐसे पता नहीं चल रहा था कि कौन किसका होगा। तो मैंने क्या किया, पहले मैंने लिटिल का लिटिल का कोड पता कर लिया। तो लिटिल का जो कोड है वो क्या हो सकता है, फर्स्ट में देखिए थ्री कॉमन है, सॉरी थ्री है, और जो लास्ट में उसमें भी थ्री है। तो मैंने ये मान लिया क्योंकि लिटिल जो फर्स्ट और लास्ट में लिखा गया तो इसका कोड थ्री थ्री हो गया। फिर मैंने कंफर्म किया बॉय का कोड क्या होगा। देखिए बॉय का कोड वन हो सकता है क्योंकि फर्स्ट में भी वन है और सेकंड में भी वन आ रहा था, दोनों कॉमन है, तो मैंने यहाँ से वन मान लिया। ब्राइट का रिमेनिंग हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर सिर्फ दो ही है। इस तरीके से आपका जो राइट आंसर यहाँ पर आएगा ब्राइट के लिए आपका जो कोड होगा ऑप्शन बी टू। नेक्स्ट है आपके पास, आपके पास देखिए एक वर्ड दिया गया है कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट का आपको कुछ नहीं करना है, आपको first second fourth fifth and sixth word लेना है और उससे एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है और आपको बताना है जब आप उस मीनिंगफुल वर्ड को बनाएंगे तो जो उसका मिडल लेटर होगा वो क्या होगा। तो हम कॉन्ट्रैक्ट का देखिए फर्स्ट लेटर मैंने ले लिया सी, सेकंड ले लिया ओ, फोर्थ ले लिया टी और फिफ्थ ले लिया मैंने ए और सिक्स्थ ले लिया मैंने सी। तो अब आपको C O C O T A C A C से एक वर्ड बनाना है कि क्या वर्ड बन सकता है। तो देखिए इसका रिलेशनशिप ज़्यादातर आपका बॉलीवुड से है, तो अगर आप इसकी स्पेलिंग देखें तो ये बनता है आपके पास एक्टर।
ठीक है, अब जब आपका वर्ड बन चुका है तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। आपको मिडिल टर्म बतानी है तो आपकी इस साइड से जो मिडिल टर्म बनेगी वो बनेगी आपकी टी। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। होपफुली आप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ से मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर मैंने जो सीरीज है वो मैं लिखना भूल गया हूँ। तो हम मान लीजिए हम इसे खुद से करते हैं, खुद से कोशिश करते हैं, मैं खुद से क्वेश्चन बनाता हूँ। तो आपको बताना है कि श्रृंखला में कितने सात के ठीक पहले छः हैं लेकिन ठीक बाद में चार नहीं हो। मान लीजिए मैंने एक सीरीज बना दी जिस तरीके से ये बन सकती है। तो आपको क्या, देखिए इन क्वेश्चन को करने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले आपसे पूछा गया कि सात के पहले ठीक छः है, सात के ठीक पहले छः है, मतलब सात के पहले ठीक छः है और उसके बाद चार नहीं होना चाहिए, मतलब आपके पास सिक्स सेवेंटी फोर नहीं बनना चाहिए उस क्वेश्चन में। छः सात के बाद आपके पास चार को छोड़ के कोई भी नंबर हो सकता है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ कि जहाँ पर मेरा सबसे पहले सात के पहले छः आया है और उसके बाद चार ना हो, एक तो ये बनता है आपके पास, ठीक है, और आपके पास जो दूसरा नंबर क्या बन सकता है, मान लीजिए मैंने यहाँ पे टू लिखा होता तो आपके पास एक ये नंबर बन सकता था। ठीक है, तो आप क्वेश्चन समझ गए होंगे। छः के पहले आपके पास, सात के पहले ठीक छः हो, सात के पहले आपके पास ठीक छः हो और उसके बाद चार नहीं होना चाहिए। तो देखिए इस सीरीज को अगर आप ध्यान से देखें, छः के पहले आपके पास सात है तो ये नहीं बनता है, तो सिर्फ आपके पास जो बनते हैं सिक्स सेवन वन और सिक्स सेवन टू, मतलब आपके पास सिक्स सेवन फोर वाला नहीं होना चाहिए था। तो इस तरीके से आंसर आपका ऑप्शन बी टू होगा। तो मैंने क्वेश्चन समझाने के लिए आपको यहीं पर ही एक सीरीज बना दी कि आपको बताना था कि जो सात है उसके ठीक पहले छः होना चाहिए और उसके सात के बाद में चार नहीं होना चाहिए। उसके अलावा जितने भी नंबर हों ये पैटर्न जो फॉलो करें वो आपको बताने थे। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, आपको समझ आ चुका है। नेक्स्ट है आपके पास डिक्शनरी का क्वेश्चन है, आपको बताना है कि कौन सा इनमें से which of the following words will come second in English dictionary, दूसरे स्थान पर जो आएगा। तो ये आप मुझे खुद बता सकते हैं क्योंकि देखिए डिक्शनरी रीड तो सभी को करना आता है। तो इसका जो वैसे जो राइट आंसर है ऑप्शन ई मैग्नेटिक, तो आप मुझे बता सकते हैं कि आपने कर लिया है या नहीं। नेक्स्ट है आपके पास मिरर इमेज, आपको बताना है कि इनमें से मिरर इमेज कौन सी होगी। तो मलयालम की जो मिरर इमेज है वो आपका ऑप्शन टू है वो आपकी सही मिरर इमेज है। तो option B is the right answer. Next है आपके पास देखिए वेन डायग्राम का क्वेश्चन दिया गया है, आपको बताना है रिलेशनशिप किसके बीच में, फैक्ट्री, प्रोडक्ट और मशीनरी की। तो यहाँ पर आप क्या चूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन डी, जो बड़ा आपका होगा वो आ-, ये होगी आपकी फैक्ट्री, ये आपका प्रोडक्ट और ये मशीनरी। देखिए मशीनरी और आपका जो प्रोडक्ट है वो अलग-अलग है, ठीक है, और बाकी ये दोनों चीज़ें आपकी फैक्ट्री में होती है, इसलिए मैंने बड़ा सर्कल लगाया, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपके पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको ट्राइंगल्स काउंट करनी है, यानी कि त्रिभुज काउंट करनी है, इसमें कितने बनेगी। तो देखिए अगर आप इसे काउंट करें one two three four five six seven eight, देखिए छोटी आपकी आठ ट्राइंगल्स बनती हैं ऐसे जो बन रही हैं सभी की, ठीक है। फिर आपकी एट तो ये हो गई, फिर आपकी एक ऐसे बन रही नौ, फिर ये दस बड़े वाली, फिर ये ग्यारह, फिर ये बारह, चार आपकी और बन गई। फिर आपको अब चार और ढूंढनी होगी क्योंकि इसमें टोटल सिक्सटीन बनेगी, बारह तो हो चुकी हैं, एक बनेगी आपकी बड़े वाली ऐसे थर्टीन, एक बनेगी ऐसे फोर्टीन, एक बनेगी आपकी ऐसे फिफ्टीन और एक बनेगी आपकी ऐसे सिक्सटीन। तो आपके पास जो इस ट्राइंगल में, इस स्क्वायर में कितनी आपकी ट्राइंगल्स बनती है, ऑप्शन ए सिक्सटीन। नेक्स्ट है आपका, देखिए बहुत इजी क्वेश्चन होता है, आपके पास इस इमेज को आपको इसमें ढूंढना होगा। ये तो देखिए आपके जो नवोदय के लिए आपके एग्ज़ाम होता है, जो सिक्स स्टैंडर्ड में अगर आपने एडमिशन लेनी होगी उसमें ये क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आप इजीली देख सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा क्वेश्चन है जहाँ पर ये आपको दिख रहा है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर इसमें ये बन रहा है ऐसे, ये जो यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर इस फिगर में ये जो दिख रहा है आपको, यहाँ पर आपका ये शेप बन रही है। तो यहाँ से जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, वो होगा आपका ऑप्शन सी, यहाँ पर जो डी है वो आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका देखिए इनइक्वालिटीज का क्वेश्चन है। तो आपके पास यहाँ पर दिया गया, आपको एक स्टेटमेंट दी गई है, आपको बताना है यहाँ पे कंक्लूजन है। अब आपको बताना है इनमें से कौन से आपके जो रीजंस है वो वैलिड हैं या नहीं है। तो आपसे पूछा गया है you greater than x, तो आपको यू से एक्स तक जाना है। तो देखिए ये जब यहाँ पर आपका जो ये डोर होगा इस तरीके से अगर चल रहा है तो आप यू से आपने एक्स तक पहुँचना है। तो कैसे पहुँचेंगे आप, यू से आप वी तक चले गए, यहाँ पर बराबर है, ठीक है, इक्वल है, तो यहाँ से आप चले गए एन तक और एन से आप एक्स तक जा सकते हैं। इन केस मान लीजिए यू से ऐसे होता और फिर ऐसे होता तो आप यहाँ पे आपका ओपनिंग गेट है बट यहाँ पर आपका क्लोजिंग गेट है, तो आप नहीं पहुँच सकते थे। बट यहाँ से आप यू से वी तक जा सकते थे, वी से आपका इक्वल है, इक्वल से आप एन तक जा सकते हैं, एन से आप एक्स तक जा सकते हैं। मतलब आपका यू जो है वो ग्रेटर देन एक्स हो सकता है। और आपका यू जो है वो देखिए यहाँ पर इक्वल का साइन भी है, तो यू आपका इक्वल टू एक्स यानी कि यू आपके इक्वल के एक्स के इक्वल भी हो सकता है। तो देखिए आपकी दोनों फॉलो कर सकते हैं ऑप्शन, या तो आपका वन फॉलो करेगा या आपका ऑप्शन टू वैलिड होगा। तो आपका ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर इस क्वेश्चन के लिए होगा। नेक्स्ट है आपका, ये भी एनालॉजी का ही क्वेश्चन है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, चिकन, स्नेक, स्वान या मुर्गा, सॉरी क्रोकोडाइल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑप्शन ए चिकन, यानी कि मुर्गी या जो भी आप कहें। तो बाकी जितने भी हैं आपकी ये पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन में भी रह सकते हैं, तो इसीलिए ऑड वन आउट आपको चूज़ करना था, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। तो ये थे आपके reasoning के क्वेश्चंस। तो होपफुली आपको समझ आए होंगे। मैंने काफ़ी मेहनत की है कि खुद से आपको समझाया जाए जितना मुझे आता है। तो इन केस आपको कोई भी मिस्टेक लगती है, देखिए आप फ्रैंकली आप मुझे बता सकते हैं, इसमें मुझे भी कोई ये नहीं ले, शर्म महसूस नहीं होती है कि मुझसे कोई मिस्टेक हो गई है, बिकॉज बहुत कुछ बताने के चक्कर में समटाइम डेटा माइंड में ही मिसमैच हो जाता है, आप भी समझते हैं, और गलती एक्सेप्ट करने में भी कोई मुश्किल नहीं होती है। तो ये थे आपके थर्टी टू क्वेश्चंस। आप अपना कमेंट हमें ज़रूर शेयर करें ताकि हमें भी पता चले कि आपको किस तरीके से ये टेस्ट लगा है। नेक्स्ट सेक्शन है आपका जनरल नॉलेज का, तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी सारनाथ। और जो गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ, हुआ था? वो हुआ था लुम्बिनी में। और जो उनकी जो मृत्यु हुई थी हुई थी आपकी कुशीनगर में। आपसे ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है। और जो इन्हें निर्वाणा जो हुआ था या एनलाइटमेंट हुई थी वो कहाँ हुई थी? बोध गया में, जो बिहार में पड़ता है। तो आप ये क्वेश्चन याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आ, सरकार द्वारा राज्य की निर्देशांक स्थिति को लागू न करने की स्थिति में भारत का एक नागरिक कहाँ जा सकता है? यानी कि अगर आपके डीपीएसपी या directive principle of state policy of the government अगर वो आपके लागू नहीं होते हैं तो आप कहाँ जा सकते हैं? हाई कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जा सकते हैं, या नन ऑफ दीज. देखिए जो आपके डीपीएसपीज होते हैं इनमें आप कि, किसी भी कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है option D, none of these. Who designated Shimla as the summer capital of British Empire in India? किसने शिमला को ब्रिटिश साम्राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में नामित किया था? तो इसका जो राइट आंसर है option B sir John Lawrence.
Which river of HP is called by the local people as the river of sorrow? किस नदी को स्थानीय लोगों के द्वारा दुख की नदी भी कहा जाता है? ऑप्शन डी स्वानी आपकी पड़ती है, ये आपकी है ऊना में। नेक्स्ट है आपका, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए क्लेमेंट एटली। आपको मुझे बताना है विंस्टन, विंस्टन जो चर्चिल हैं, इन्होंने महात्मा गांधी को क्या कहा था? ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Tirthan wildlife sanctuary is in which district? Tirthan वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए कुल्लू। बंदर घाटी किस जिले में है? बंदर घाटी आपकी है चंबा में। सुखसार, यहाँ सुखसर नहीं, सुखसार लेक किस जिले में है? Option C Mandi. When did Pin Valley National Park gets recognition of national park? जो पिन वैली नेशनल पार्क है उसे मान्यता कब मिली थी राष्ट्रीय उद्यान के रूप में? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी 1987। आपको बताना है हिमाचल प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क्स हैं, और पिन वैली जो आपका नेशनल पार्क है आपका कहाँ पड़ता है? ये आपका पड़ता है लाहौल स्पीति में, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। Who was the first chief justice of HP high court? प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उसका जो राइट आंसर है option A justice Hamidullah Beg. ये है आपके सबसे पहले। अगर आपसे पूछा जाए कि who was the first lady chief justice यानी कि महिला chief justice of HP high court कौन थी, तो तब आएगा आपके पास श्रीमती लीला सेठ। और जो जयवंत राम थे ये आपके हमारे असेंबली के फर्स्ट, अ, स्पीकर थे, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। Who was the first Indian women to win gold medal in Para Olympic twenty two, 2022? Para Olympic 2020 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहला भारतीय महिला कौन थी? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A Avani Lekhara. Ring of fire is commonly found in, आपको पता है जो आपका टोंगा है वहाँ पर अभी, अ, ज्वालामुखी फटने की घटना सामने आई है, वहाँ से वहाँ पर सुनामी भी, अ, आ गई है। तो वो जो आपका रिंग ऑफ फायर है वो किस एरिया में पाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है option A Pacific Ocean. Ring of fire कई बार आपसे पूछा गया तो आप याद रखते हैं Pacific Ocean. Who is the new CEO of Twitter? जो आपका ट्विटर है आप सभी जानते हैं उनके जो सीईओ है कौन है, वो है आपके पराग अग्रवाल। सुंदर पिचाई आपको पता है वो गूगल के सीईओ हैं। और इंदिरा नूयी जो आपकी है वो पेप्सिको, और सत्य नडेला आपको पता है, सत्य नडेला है हमारे माइक्रोसॉफ्ट के।
A personal computer is dash computer. जो आपका पर्सनल कंप्यूटर जिसे हम पीसी कहते हैं वो क्या होता है? वो होता है आपका option C mini computer. In which year RBI was establish? Reserve Bank of India कब बना था? ऑप्शन ए 1935 में। Which river passes through maximum number of country? कौन सी नदी सबसे अधिक देशों से होकर गुजरती है? Option B Danube. Next section है आपका इंग्लिश ग्रामर का, तो आइए स्टार्ट करते हैं। चूज करेक्ट स्पेल्ड वर्ड, आपको नेसेसिटी की स्पेलिंग बतानी है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी नेसेसिटी। नेक्स्ट है आपका, आपको ओकेजनल की सही स्पेलिंग बतानी है, तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा O double C A S I O N A L, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आप एरर डिटेक्शन आपको बताना है। Erosion of farm incomes were triggered by growing inefficiency, which in turn was caused by a lack of meaningful investment in agriculture. तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है, यहाँ पर है वर में, यहाँ पर आएगा वर की जगह वॉज, क्योंकि देखिए <coughs> आपका जो इरोजन है वो आपका अनकाउंटेबल नाउन है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम जनरली वर्ब की सिंगुलर फॉर्म यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर वॉज आएगा। तो आपका जो एरर था वो आपका पार्ट बी में था, तो आप ये समझ चुके होंगे। नेक्स्ट है आपका in the subsequent decades the situation has got worse with agriculture share not even reaching double digits, no error. तो आपने मुझे लगता है इजीली फाइंड आउट कर लिया होगा, वर्सर नहीं होगा, वर्सर हमने सुना ही नहीं है। आपको पता है यहाँ पर आएगा वर्स, क्योंकि आपको पता है बैड की फुल फॉर्म, बैड की तो सेकंड और थर्ड फॉर्म क्या आती है, बैड, वर्स और वर्स्ट, वर्सर नहीं होता है। तो आपका जो <coughs> एरर था वो आपका ऑप्शन सी में था। नेक्स्ट है आपका, आपका सिनोनियम बताना है इंट्रिकेट का। आपने पढ़ा भी होगा इंट्रिकेट शेप्स होती हैं, तो मतलब इंट्रिकेट का मतलब होता है complex. Option B is the right answer. Next है आपका सिनोनियम ऑफ एग्जॉल्ट। एग्जॉल्ट का मतलब होता है ऊंचा, लंबा, ठीक है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रेज। देखिए बहुत और भी बहुत मीनिंग होते हैं, जो इसका नियर जो एक सिनोनियम है या पर्यायवाची शब्द है वो है आपका ऑप्शन बी प्रेज। नेक्स्ट है आपका एंटोनियम ऑफ डेमोमैनियक। तो इसका जो मतलब होता है वो क्या होता है, इसका मतलब होता है जो ज़्यादातर भीड़ में रहने वाला, ठीक है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी रिकल्सिव, मतलब जो एकांत प्रिय या जो एकांत में या अकेले में रहता है। Option B is the right answer. Gregarious होता है जो आपका झुंड में रहता है। आपने वो डायलॉग भी सुना होगा, मुझे याद नहीं आ रहा है कि मुन्ना झुंड में तो कुत्ते शिकार करते हैं, और रजनीकांत साहब का, तो वही आपका ग्रेगेरियस होता है। और चलते हैं आपके नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपका एंटोनियम ऑफ प्रोफाउंड। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी सुपरफिशियल। यहाँ पर भी आपको एंटोनियम ही बताना था, तो यहाँ पर आपको पता लग गया था रिकल्सिव, इसका जो उल्टा हुआ था। A person who never takes alcoholic drink, जो मतलब शराब नहीं पीता या मादक द्रव्य नहीं लेता है, उसे कहते हैं हम ऑप्शन सी टी टोटलर। ठीक है, एक्वेरियम, एक्वेरियम आपको पता है जहाँ पर आपके वो जीव जंतु या आप पौधे लगाते हैं रखते हैं। ठीक है, आपको पता घर में भी आपके एक्वेरियम्स होते हैं। इंसोमनिया आपको पता है, नींद ना आने की बीमारी को इंसोमनिया कहते हैं। मीनिंग बताना आपको टर्न द टेबल्स, तो टर्न द टेबल्स का मतलब क्या होता है? इसका जो मतलब है option B reverse the situation, या फिर थोड़ा बहुत अगर आप वहाँ से भी लगा सकते हैं, जैसे वो वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, तो कुछ उसी तरीके का आपका टर्न द टेबल्स होता है, जो फेमस आजकल चला होता है। Identify the part of speech, I am extremely happy in my new job. आपको बताना है यहाँ पर एक्सट्रीमली जो है वो क्या है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, वर्ब है या प्रेपोजिशन है। देखिए जनरली जो हमारे हमें प्रॉब्लम होती है वो एडवर्ब या एडजेक्टिव में होती है, बाकी वर्ब प्रेपोजिशन ये सभी बता देते हैं हम। तो यहाँ पर जो एक्सट्रीमली है वो है आपका राइट आंसर, उसका है एडवर्ब, यहाँ पर एडवर्ब है। हैप्पी एक्सट्रीमली जो बता रहा है ये, ठीक है, आपका क्या है, adverb. She is hospital, she is in hospital with a seriously injured neck. तो आपको बताना है यहाँ पे इंजर्ड क्या है, इंजर्ड यहाँ पर आपका है option C adjective. The master is very cruel dash for his servant. तो यहाँ पर आएगा the master is very cruel to for his servant. यहाँ पर देखिए फॉर नहीं है, the master is very dash to his servant, यहाँ पर आएगा टू, यहाँ पर फॉर नहीं आएगा, तो आप ये समझ सकते हैं। देखिए टाइप करते टाइम हमसे भी मिस्टेक हो जाती है। There is bridge dash the river, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा there is bridge over the river, या फिर अगर ओवर ना हो तो यहाँ पर होना है आपका अक्रॉस, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। Indian Ocean is the dash deepest ocean. तो आपको बताना है यहाँ पर क्या होगा। तो यहाँ पर आएगा the Indian Ocean, the Indian Ocean is the, देखिए मैंने खुद ही बता दिया द डीपेस्ट ओशन, तो यहाँ पर आएगा option C the the. Doctor Shalini is dash. Next question आपका doctor Shalini is MBBS, तो यहाँ पर होगा एन एम बी बी एस। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर एम है, यहाँ पर वॉवल नहीं है, तो देखिए अगर आप एम को कैसे लिखते हैं इंग्लिश में, ए एम, तो यहाँ पर जो साउंड आती है वो वॉवल, वॉवल की आती है, इसीलिए यहाँ पर एन एम बी बी एस आता है या एन एम एल ए आता है। तो आप ये याद रख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आपका HINDI GRAMMAR। तो आपको शुद्ध शब्द का चयन करना है, तो शुद्ध शब्द जो है इसमें है ऑप्शन डी भ्रातृगण। नेक्स्ट है आपका पृथक विद्वान संवत और पश्चात, पश्चात। तो यहाँ पर जो आपका शुद्ध शब्द है ऑप्शन डी पश्चात। यहाँ पे सभी में हलंत की गलती थी, तो option D is the right answer. उच्चारण का सही संधि विच्छेद आपको करना है, तो उच्चारण का जो सही संधि विच्छेद होगा ऑप्शन सी उत जमा चारण। नेक्स्ट है आपका हल्दी शब्द का आपको तत्सम शब्द बताना है, तत्सम क्या होगा? ऑप्शन बी हरिद्रा। कौन सी संज्ञा व्यक्तिवाचक है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी दिल्ली। अमीय का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अमीय का पर्यायवाची शब्द जो होगा ऑप्शन डी अमृत। कल्पना का विलोम शब्द क्या है? कल्पना का विलोम शब्द है यथार्थ। विज्ञान शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? उपसर्ग जो इसमें है option C V. Next question आपका रात दिन में कौन सा समास होगा? तो रात दिन में जो आपका समास है द्वंद्व समास होगा। नेक्स्ट है आपका संगीत का प्रभाव व्यक्ति के डैश पर पड़ता है। संगीत का जो प्रभाव है व्यक्ति के मस्तिष्क पर पड़ता है। जिस तरीके के आप गाने सुनते हैं उसी तरीके से आपकी थॉट प्रोसेसिंग भी हो सकती है। तो नेक्स्ट है आपका सोने में सुगंध, इस मुहावरे का सही अर्थ है। देखिए सही मैंने ही गलत लिख दिया है यहाँ पर, तो सही अर्थ है। तो यहाँ पर जो सही अर्थ होगा ऑप्शन है सुंदर वस्तु में और भी गुण होना। नेक्स्ट है आपका बहुत ही कठोर और बड़ा आघात। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए वज्राघात।
नेक्स्ट है आपका शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है। तो शुद्ध वाक्य यहाँ पर जो होगा, यहाँ गन्ने का ताज़ा रस बिकता है। नेक्स्ट है आपका सभी प्रश्नों के शब्द युगम के सही अर्थभेद का चयन कीजिए, अपेक्षा, उपेक्षा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आशा तिरस्कार। अपेक्षा तो आपका आशा ही होता है, उपेक्षा मतलब आप किसी तरीके का त्याग कर देना। तो आपको इन दोनों में रिलेशन, जैसे हम इंग्लिश उसमें reasoning में करते हैं, आपकी एनालॉजी वाला क्वेश्चन, ये उसी तरीके का क्वेश्चन था। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आशा तिरस्कार। नेक्स्ट है आपका व्यंग्य लेखक समाज सामाजिक पर डैश पर तीखा प्रहार करते हैं। व्यंग्य लेखक सामाजिक विद्रूपता पर तीखा प्रहार करते हैं। जिस तर्क का कोई जवाब ना हो, जिस तर्क का कोई जवाब ना हो वो क्या होता है? ऑप्शन डी अकाट्य। तो देखिए ये आपका फुल मॉक था। होपफुली आपको ये मॉक समझ आया हो, पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को ज़रूर शेयर करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और आप मेरे जितने भी प्रीवियस फुल मॉक है आप उन्हें भी देख सकते हैं, यहाँ पर प्लेलिस्ट में आपको वीडियो शो हो जाएगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आप तब तक दूसरी वीडियोस को देखें।